अगर आपका दिल करे कुछ हल्का फुल्का और टेस्टी चटपटा खाने का तो बनाइए ये पोटैटो चीज़ बॉल, जो कि बनाना इतना आसान है कि कोई भी इसे आसानी से बना करके तैयार कर सकता है। टेस्टी इतना है कि उंगलियां चाटते रह जाएंगे एक बार जब आप इस तरीके से इसे बनाएंगे। तो रिक्वेस्ट है आपसे वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। उसके लिए यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ के 4 आलू को बॉईल कर लिया है और इसको हम कद्दूकस करके ले लेंगे। हमें इसमें कोई गुठलियाँ नहीं चाहिए, तो आप जिस तरीके से मैश करना चाहें मैश कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स भी डाल देंगे, हरा धनिया डाल देंगे और साथ ही हम डालेंगे पिज़्ज़ा सीजनिंग। आप चाहे तो सिर्फ ऑरिगेनो भी डाल सकते हैं। अब इसमें हमें डालना है ब्रेड क्रम, जो कि लिया है मैंने 4 टेबल स्पून। ब्रेड को जार में डाल करके ग्राइंड किया था और इसमें ब्रेड क्रम को डाल दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे और भी टेस्टी बनाने के लिए 1 क्यूब चीज़ का। तो चीज़ को भी हम कद्दूकस करके ही डालेंगे। और रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर आपको वीडियो ज़रा से भी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, ताकि ऐसे ही डिफरेंट रेसिपीज़ मैं आप सबके लिए लाती रहूं। तो यहाँ पे मैंने चीज़ को ग्रेट कर लिया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ज़्यादा लूज लगे तो थोड़ा सा और ब्रेड क्रम डाल सकते हैं, और अगर नहीं तो इतना काफ़ी होता है। हाथों से एक बार अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। इस तरीके से मिक्स करने के बाद हम ले लेंगे 2 टेबलस्पून मैदा और 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर। इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल देंगे और इसका एक घोल तैयार करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें घोल तैयार कर लेना है। सबसे पहले थोड़ा सा पानी डाल करके घोल लेंगे ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना बने। फिर हम थोड़ा और पानी डालेंगे और एक गाढ़ा स्लरी तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से मैंने इसे तैयार कर लिया है। चेक करा देते हैं। तो देखिए ये इस तरीके से कंसिस्टेंसी है इसकी। तो अब हम इसे साइड में रखते हैं। यहाँ पे लिया मैंने कॉर्नफ्लेक्स, मेरे पास कॉर्नफ्लेक्स था तो मैंने कॉर्नफ्लेक्स से बनाया है। इसको 1 सेकंड के लिए जार में चला दिया था। देखिए ये थोड़ा बारीक हो गया है, तो हमें ऐसे ही चाहिए। और अब हम हाथों में तेल अप्लाई कर लेंगे, क्योंकि आलू थोड़ा चिपचिपा होता है तो हाथों में ना चिपके। तो इस तरीके से हम एक नींबू के साइज़ का ले लेंगे आलू और इसी में हम डाल देंगे एक छोटा सा चीज़ का क्यूब। अगर आपके पास एक्स्ट्रा चीज़ क्यूब है तो ही डालिएगा, और अगर नहीं है तो हमने आलू के साथ चीज़ को डाला हुआ है। और इस तरीके से लड्डू के साइज़ का हम एक बॉल बना लेंगे। ये रेसिपी बहुत आसान है बनाना।
अपने मनपसंद साइज़ लेंगे और उसमें एक छोटा सा टुकड़ा चीज़ का रखेंगे और उसको अच्छे से लड्डू के शेप में बना लेंगे। तो इसी तरीके से मैंने सभी को तैयार कर लिया है। आप एक बार मेरे चैनल पे विजिट ज़रूर कीजिएगा, हो सकता है कि आपकी फेवरेट रेसिपी वहीं पे मिल जाए। तो यहाँ पे देखिए मैंने सभी बॉल्स को बना लिया है। अब हम स्लरी को लेंगे, एक बार इसे मिक्स कर लेते हैं। अब हम एक पीस बॉल उठाएंगे, इसको डिप करेंगे और अब हम इसको कॉर्नफ्लेक्स के ऊपर कोट करेंगे। बहुत ही अच्छे से हमें इसे कोट करना है। इसे हम बाहर निकाल लेंगे। फिर दूसरा पीस वैसे ही सेम प्रोसेस हमें सभी को तैयार कर लेना है। तो इस तरीके से मैंने सभी को बना करके तैयार कर लिया है। अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में रखेंगे ताकि कॉर्नफ्लेक्स जो है अच्छे से सेट हो जाए। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे 15 मिनट फ्रिज में रख लिया था। अब ये अच्छे से सेट हो गया है। मैंने तेल चूल्हा पे चढ़ा दिया था गर्म होने के लिए। लो टू मीडियम फ्लेम पे तेल को अच्छे से गर्म किया है और गर्मा गर्म तेल में हम इसे फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पे हमें नहीं करना है क्योंकि कॉर्नफ्लेक्स बहुत ही जल्दी जल जाएगा। तो लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हम ये काम करेंगे जब तक ये अच्छे से फ्राई ना हो जाए। तो देखिए यहाँ पे एक बैच हमारा बिल्कुल तैयार है और इसी तरीके से मैंने दूसरे बैच को भी डाल लिया है, इसे भी फ्राई कर लिया है। 2 मिनट में बस ये फ्राई हो करके तैयार हो जाता है। अब यहाँ पे हम इसे सर्व कर लेंगे। गर्मा गर्म हमारा चीज़ बॉल तैयार है। देखिए इस तरीके से आप बनाइएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। इस रेसिपी को ट्राई करना मत भूलिएगा और अगर वीडियो पसंद आ जाए तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। कमेंट करके बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। इस रेसिपी को आप मेहमान को खिला देंगे तो वो भी उंगलियां चाटते रह जाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो हम इसे एंजॉय करने लगे हैं। तो चलिए चलते हैं, मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।